नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn Today. अभी की लेटेस्ट अपडेट के बारे में बात करेंगे। हर एक जानकारी सबसे पहले पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। अगर आप सच्ची पत्रकारिता से जुड़ना चाहते हैं, आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि निष्पक्ष खबर मिले, सौ फीसदी ऑथेंटिक खबर मिले, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। या आपकी ईमानदारी और मेरी ईमानदारी पर निर्भर करता है। आप हमसे जुड़ेंगे, हमें सपोर्ट करेंगे तो मैं आपके लिए अवश्य मेहनत करूंगा, आपको सही सटीक जानकारी दूंगा। उससे पहले आप सभी के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना। आप किसी भी भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, भर्ती परीक्षा को क्वालिफाई करना चाहते हैं, आप अपने उस सपने को साकार करना चाहते हैं जो आपका बचपन का सपना है, तो अब वापस आ रहा है परिवर्तन 3.0। परिवर्तन 3.0 के माध्यम से अब हर बच्चे का होगा सपना साकार, मिलेगी सरकारी नौकरी। अगर आप परिवर्तन 3.0 से जुड़ते हैं तो आप गारंटेड सफल होंगे। आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो, आप रेलवे की तैयारी कर रहे हो, आप पुलिस कांस्टेबल भर्ती की तैयारी कर रहे हो, क्योंकि भविष्य में भर्तियों की बौछार होने वाली है। 2024 का लोकसभा चुनाव है, आपको मालूम होगा, उसके पहले बहुत सारी भर्तियां आने वाली हैं। अगर आप सही रणनीति के तहत तैयारी करोगे तो गारंटेड आपको सरकारी नौकरी मिलेगी और सरकारी नौकरी दिलाने का काम, आपको सक्सेस दिलाने का काम exampur चैनल करने वाला है। तो exampur के होनहार ज़बरदस्त टीचरों के माध्यम से आप अपने सपने को साकार कर सकते हो। 26 मार्च सुबह 11 बजे, 26 मार्च सुबह 11 बजे आप exampur चैनल से जुड़ना मत भूलें। लाइव देखिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हूं। अगर आप SSC MTS test series course को परचेज करना चाहते हैं तो मात्र एक रुपये में, एक रुपये में 10 मॉक टेस्ट देखने को मिलेगा। मात्र एक रुपये में। एक रुपये के इस ज़माने में क्या वैल्यू है? एक रुपये में तो चाय नहीं मिलता है और आपको 10 मॉक टेस्ट मिलने वाला है। तो आपको यूज करना होगा कूपन कोड। अगर आप इस कूपन कोड के माध्यम से अप्लाई करेंगे तो एक रुपये में आपको SSC MTS test series course मिल जाएगा। एक रुपये में SSC 99 कोड अप्लाई करना होगा। अभी जाइए, परचेज करें और 26 मार्च सुबह 11 बजे जुड़ना मत भूलें। अब वापस आ रहा है परिवर्तन 3.0। पहली खबर के बारे में बात करेंगे। पहली खबर UPSSSC की है। UPSSSC के माध्यम से दो भर्तियों का विज्ञापन जारी होगा। कई भर्तियों का अधियाचन भी पहुंचने वाला है। अधियाचन पे बाद में बात करेंगे, पहले दो भर्तियों के बारे में मैं आपको जानकारी दे दूं। देखिए, पहली भर्ती होगी एग्रीकल्चर टेक्निकल असिस्टेंट की, जिस पर काम चल रहा है, और दूसरी भर्ती होगी वीडियो की। वैसे निन्यानवे प्रतिशत चांस है कि एग्रीकल्चर टेक्निकल असिस्टेंट की वैकेंसी आपको अप्रैल माह में देखने को मिल जाए। उसके बाद आपको वीडियो वैकेंसी देखने को मिलेगी। तो मुझे जो बताया गया है उस तरह मैं आपको बताना चाहता हूँ, जिस तरह से मुझे जानकारी मिली है कि अप्रैल टू मई में एग्रीकल्चर टेक्निकल असिस्टेंट की वैकेंसी आ सकती है और जून टू जुलाई में आपको VDO की वैकेंसी देखने को मिल सकती है। बीपीओ की वैकेंसी अभी नहीं आएगी, समय लगेगा और कई भर्तियों का अधियाचन पहुंचा है, कई भर्तियों का अधियाचन पहुंचने वाला है। तो AG TA में क्या मांगा जाएगा? एग्रीकल्चर, और बीडीओ में मांगा जाएगा science plus agriculture. Science side intermediate अगर आप, आपके पास है तो अप्लाई कर पाएंगे, और एग्रीकल्चर अगर आपके पास है तब भी आप अप्लाई कर पाएंगे। ग्रेजुएशन की बात यहाँ पर नहीं है, टेन प्लस टू की बात है। टेन प्लस टू में अगर आपका साइंस है तो अप्लाई कर पाएंगे वीडियो में, अगर आपका एग्रीकल्चर है टेन प्लस टू तब भी आप अप्लाई कर पाएंगे। फिजिकल भी होगा, इसलिए फिजिकल की तैयारी भी आपको करते रहने चाहिए। अगर आप फिजिकल की तैयारी करेंगे तभी आपको सफलता मिल पाएगी। जो जानकारी मुझे रहती मैं आपको अवश्य देता हूं। बाकी ग्राम पंचायत अधिकारी में आर्ट वाले अप्लाई कर पाते हैं, उसमें फिजिकल नहीं होता है, लेकिन बीडीओ में फिजिकल होता है, gram Vikas Adhikari में फिजिकल होता है। अब हम बात करेंगे पैंसठ सौ पैंसठ हज़ार पुलिस भर्ती को लेकर। देखिए पैंसठ हज़ार पुलिस भर्ती का विज्ञापन जारी होने वाला है। कब तक आएगा, कहाँ कहाँ आएगा, किस राज्य में आएगा, इस पर बात करेंगे। देखिए दोस्तों, छब्बीस हज़ार से अधिक पदों पर जून से जुलाई माह तक आपको विज्ञापन देखने को मिलेगा। छब्बीस हज़ार पदों पर जून से जुलाई माह तक आपको विज्ञापन देखने को मिलेगा बिहार में बम्पर पुलिस भर्ती का विज्ञापन। अप्रैल की बात समाचार पत्र के माध्यम से आपको बताया गया था। अप्रैल में उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड के माध्यम से पैंतीस हज़ार पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी होगा। पूर्णतः गलत है, अभी एजेंसी का चयन नहीं हो पाया है। एजेंसी का चयन होने के बाद विज्ञापन आएगा। आप मानकर चलिए कि मई टू जून तक इसका भी विज्ञापन आपको उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड के माध्यम से देखने को मिल जाएगा। दो भर्तियां हो गई, एक भर्ती का विज्ञापन और आने वाला है छः हज़ार पदों पर, कहाँ पे? हरियाणा में। अप्रैल माह में इसका भी विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। छः हज़ार पुलिस भर्ती का जो विज्ञापन हरियाणा में जारी होगा, जो सीईटी क्वालिफाई होंगे उन्हीं का जो है चयन किया जाएगा। छः से सात गुना अभ्यर्थियों को फिजिकल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। तो बिग ब्रेकिंग न्यूज मैं आपको बता रहा हूँ, जो भर्तियाँ आने वाली हैं कंफर्म है, तीन महीने के अंदर चार महीने के अंदर आने वाली हैं, उन्हीं भर्तियों का मैं जिक्र कर रहा हूँ। अप्रैल, मई, जून और जुलाई तक ये तीनों भर्तियाँ तीनों राज्य में आ जाएंगी। एक भर्ती तीनों राज्य में आ जाएगी, पुलिस भर्ती तीनों राज्य में आ जाएगी, हरियाणा, बिहार, उत्तर प्रदेश। कई भर्तियां लटकने के आसार। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की कई भर्तियां लटकने के आसार हैं। जैसे मुख्य सेविका की भर्ती लटकी पड़ी है, आपको मालूम होगा। वन दरोगा में भी डिले होगा और वीडियो जो है जून जुलाई तक खींचने की तैयारी चल रही है। तो तीन भर्तियां वैसे भी लटकती नजर आ रही हैं। और मैं आपको बता दूं, कई ऐसी भर्तियां हैं जिसका विज्ञापन जारी होगा और चुनाव के आठ दस महीने बाद ही कंप्लीट होगा। जैसे एग्रीकल्चर technical assistant की वैकेंसी आ गई, वीडियो की वैकेंसी आ गई। तो यह सभी भर्तियां जो है चुनाव के बाद ही कंप्लीट हो पाएंगी मेरी जानकारी के अनुसार। आगे कोई अपडेट मिलेगा इन भर्तियों के संबंध में तो अवश्य दूंगा। वैसे कई भर्तियां लटकी पड़ी हैं, कई भर्तियां लटकने के आसार हैं। तो भविष्य में क्या होगा हर एक जानकारी सबसे पहले अपडेट कर दूंगा, सही सटीक दूंगा। आज बताऊंगा, छः महीने बाद वही होगा, गारंटेड, डंके की चोट पर बता रहा हूं। अब हम बात करेंगे यूपी जेई वैकेंसी 2023 को लेकर। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से इस भर्ती का भी विज्ञापन जारी हुआ है, लेकिन एग्रीकल्चर टेक्निकल असिस्टेंट, बीडीओ और केन सुपरवाइजर के बाद ही जेई की वैकेंसी आने की संभावना है। तो junior assistant की वैकेंसी के अगर इंतजार में आप बैठे हैं तो मैं आपको बताना चाहूँ, जेई की वैकेंसी आपको अगस्त से लेकर अक्टूबर के बीच में देखने को मिलेगी। अगस्त से लेकर अक्टूबर के बीच में पदों की संख्या बम्पर होने वाली है, इसलिए तैयारी करते रहिए। एक ऐसी भर्ती होगी जिसमें कटाप कम जाएगा, नहीं तो प्रोफेशनल कोर्स छोड़कर और JA को छोड़कर, देखिए JA में कटाप पैंसठ तिरसठ से लेकर पैंसठ रहने के आसार हैं, लेकिन अगर वीडियो की बात करेंगे तो पैंसठ से सड़सठ रहने के आसार हैं। बाकी पैंसठ से नीचे वाले भूल जाएं किसी भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे, क्योंकि पदों की संख्या के आधार पर सब कुछ निर्भर करेगा। और जानकारी के अनुसार जेई को छोड़कर, एग्रीकल्चर टेक्निकल असिस्टेंट को छोड़कर किसी में भी दो हज़ार बाईस सौ से ज़्यादा पद नहीं है। तो आप सोच लीजिए कितना कटाव जाएगा, मुझे बताने की आवश्यकता ही नहीं है। तो इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी मैं आपको लगातार देता चला आया हूं, इसलिए देता हूं जिससे आप सही जानकारी पाएं और लोगों को बताएं या सभी को समझाने का प्रयास करें कि वास्तविक इस चैनल के माध्यम से किस प्रकार की जानकारी आपको दी जाती है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, इतना शेयर करें कि लोगों को सही सटीक जानकारी मिल सके, इस चैनल से जुड़ सकें। बाकी किसी भर्ती के संबंध में आपको जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए, किसी विषय में जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। या एक न्यूज़ चैनल है, इस चैनल के माध्यम से विभिन्न प्रकार की जानकारी दी जाती है, विभिन्न भर्तियों की जानकारी दी जाती है, सबसे पहले सही और सटीक। तो लाइक करके जाइएगा, कमेंट करके जाइएगा। जय हिंद, जय भारत दोस्तों, नमस्कार। पूरा वीडियो सुनने के लिए दिल से धन्यवाद।